आज सोशल एड़ वर्ड परिवार के अंदर जितने भी आप लीडर लोग हैं चाहे आप अपने आपको फर्स लेवल अचीवर मानते हों सेकिंड लेवल अचीवर मानते हों या थर्ड लेवल अचीवर या फौर्थ लेवल अचीवर मैं आप सभी लोगों को भी सल्यूट करता हूँ कि आप भी उन सहीदों से कम नहीं है आप उन नोजवानों से कम नहीं है जिन्होंने हमारे देश को आजादी दिलाई थी और आप लोग आज हमारे देश को फिर से आजाद करने के लिए एक मोहीम छेड के इस शोशल एडवर्ड परिवार को आगे बढ़ा रहे हैं क्योंकि पहले हमने आजादी ली थी देश के लिए और आज जो देश के अंदर जो सबसे बड़ा जो एक रोग लगा हुआ है वो है बेरोजगारी का रोग और इस बेरोजगारी के रोग को मिटाने के लिए आप लोगों ने जो जिम्मिवारी ली है आप सभी अचीवरों को मैं राजीफ शर्मा सल्यूट करता हूँ और आप लोगों की महिनत और आप लोगों का जो योगदान है वो भी बेकार नहीं जाएगा जैसे की शुभास चंदरबोस और चंदरशेकर आजाद जी का जो बलिदान था वो बेकार नहीं गया था ठीक उसी तरह आपका भी बलिदान जो है वो बेकार नहीं जाएगा हमारे भारत देश से बेरोजगारी नाम का जो ये एक बहुत ही बुरा जो एक चिन है इसको हम मिटा करके रहेंगे वक्त लगेगा आप सब लोग मेरे साथ हैं हम लोग आपके साथ हैं और हम सब मिलके इस बेरोज़गरे नाम के जो चिन को इस देश से मिटा करके ही दम लेंगे चाहे इसमें हमें मुश्किले आएं चाहे हमें बलिदान देना पड़े दोस्तो मैं राजिव शर्मा आप सब लोग के साथ हूँ आप सब लोग मेरे साथ हैं जितने भी अचीवर्स हैं सोचल एड़ वर्ल्ड में चाहे वो थर्ड लेवल हैं चाहे वो फॉर्ट लेवल हैं चाहे वो फर्स लेवल हैं या मैं ये कहता हूँ कि अगर कोई व्यक्ति अभी हाल-फिलहाल में आज ही उसने जोइन किया है वो भी इस देश का एक लिडर है इस सोचल एड़ वर्ड का एक लिडर है उसने एक मुहीम उठाई है उसने एक निश्चे किया है कि वो खुद तो रोजगार पाएगा ही पाएगा लेकिन साथ में इस पूरे हिंदुस्तान के ही सभी लोगों को रोजगार देने के लिए अगरसर रहेगा दोस्तो सोशल एड़ वर्ड कोई कंपनी नहीं है ये एक मिशन है और इस मिशन का आप सभी लोग जितने भी इस सोशल एड़ वर्ड परिवार के जो लोग हैं जितने भी लीडर हैं वो सभी लोग इस कंपनी के ओनर हैं और आप ही सब लोग यहाँ पे करता धरता है मुझे कभी-कभी हलका सा दुख होता है कि आप लोग जब 3rd Level Achiever Group के अंदर या 4th Level Achiever Group के अंदर कुछ negativity वाली बाते कुछ करते हैं मुझे हलका सा कभी-कभी दुख होता है लेकिन मैं आपको ये चीज़ बताना चाहता हूँ दोस्तो कि आप इस देश के वो नागरिक हैं जिस तरीके से उन शहीदों ने इस देश को आजाद कराने के लिए अपनी शहीदी दी थी उसी तरीके से आज की डेट में आप सभी लीडर लोग इस देश से बेरोजगारी को उखाड़ने के लिए आप अपना बलीदान देनी और बलीदान यहाँ पे दोस्तों आपको अपनी जान से नहीं देनी है आपको अपने कोई पैसे से आपको बलीदान नहीं देना है आपको सिरफ बलीदान अगर देना है तो वो देना है मात्र अपने 24 घंटों में से कुछ समय हर इंसान 24 गंटे में अपना जीवन वैतित कर रहा है कुछ ना कुछ वो काम कर रहा है लेकिन दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अभी इजी 24 गंटों में से अगर आप जादा नहीं सिरफ आदा गंटा, एक गंटा, दो गंटा अगर इस सोसल एडवर्ड परिवार के अंदर आप देते हैं और उन लोगों का सहीोग करते हैं जो लोग आज की डेट में 10,000-20,000 रुपय महिना कमाने के लिए भी मजबूर है तो दोस्तों आप समझ जाईए कि आप इस देश के लिए क्या कर रहे हैं इस देश के लिए जो सरकार नहीं कर सकती वो काम आप लोग कर रहे हैं तो दोस्तों अपने आपको कम ना आके और इस मुहीम को एक हिस्सा बना लें आजादी का हमारा देश आजाद है आज हम सब लोग आजादी में हैं आज हम सब लोग 15 अगस्त की खुशिया मना रहे हैं लेकिन दोस्तों मैं और आप सब लोग खुश तब होंगे जब हमारे इस देश का हर नागरिक रोजगार पाएगा और हर नागरिक खुश हाल होगा और इसी खुश हाली के महतव को लेकर के हम लोग जो काम कर रहे हैं उसमें आप सब लोग योगदान दे रहे हैं तो सोशल एड़ वर्ड परिवार की तरफ से आप सभी लोगों को आज 15 अगस्त के लिए बहुत बहुत शुक काम ना है और आप सभी लिटर लोगों से मैं गुजारिश करूँगा आप सब लोग सिरफ अपने बारे में अपनी इंकम के बारे में ना सोचें आप उन लोगों के बारे में सोचें जो इस देश के अंदर हैं आजाद देश के अंदर हैं लेकिन आज की तारीक में 10,000 रुपया महिना कमाने के लिए वो बेचैन है उनको कोई नोकरी नहीं मिल रही है, उनको पास कोई कारोबार नहीं है, कोई बैंक उनको लॉन देने वाला नहीं है आप उन लोगों के बारे में सोचें और अगर आप उन लोगों को रोजगार दे पाए और वो लोग अगर 10,000, 20,000, 50,000 मिहना कमा पाए तो वो लोग असल में आजाद हो जाएंगे, बेरोजगारी से और इसका जो में महतव जो जाएगा, वो आप सभी लिटर लोगों को जाएगा और तब आप अपने आप से पूछना, कि आपने क्या कमाया आपको असली खुशी तब मिलेगी, जब आप ये एहसास करेंगे कि आपकी वज़ा से दस लोगों को एक ऐसा रोजगार मिला जिस रोजगार की वज़ा से उनके घर में चूला जला जब उनके घर में 10,000, 20,000, 25,000, 50,000 पे की इंकम आएगी और वो लोग जो आपको दौाएं देंगे, उससे बड़ी खुशी और उससे बड़ी इंकम मैं कहता हूँ कि आप अगर करोडो नहीं, अगर अर्बो रुपे भी कमा लेंगे खर्बो रुपे भी कमा लेंगे, तो भी आपको वो खुशी नहीं मिलेगी जो खुशी आपको उन लोगों को रोजगार देने में मिलेगी तो आज की जो ये वीडियो है, आज की जो ये ओडियो है आप सभी अचीवर लोगों के लिए हैं, जो अभी तक सोसल एड़वर में जुड़े हैं और जिनोंने कुछ ना कुछ काम किया है और कुछ ना कुछ अचीव किया है उन सभी लोगों के लिए मैं एक गुजारिश करना चाहूँगा कि आप सभी लोग आज के बाद अपने लिए नहीं इस पूरे हिंदुस्तान के उन नागरिकों के बारे में सोचिए जो लोग बेरोजगार हैं उनको रोजगार देने की जिम्मेवारी आप सब की है और इसके बाद जो आपको खुशी मिलेगी वो खुशी पैसों से नहीं तोली जा सकती तो थैंक यू अल दा बेस्ट 15 अगर्स शवतंतरता दिवस की आप सभी लोगों को बहुत बहुत शुबकामना हैं आप लोग आजाद देश में रह रहे हैं लेकिन खुशी हम सब लोगों को उस दिन होगी जिस दिन इस आजाद देश के अंदर सभी लोग आजाद होंगे अपनी इंकम कवाने के लिए भी कोई बेरोजगार ना रहे यही इस कंपने की मुहिम है और यही आप लोगों की भी होने चाहिए थैंक यू, all the best मैं राजीर शर्मा बहुत ही जल्द आप लोगों के साथ फिल मिलूँगा नए अपडेट के साथ थैंक यू, all the best जय हिंद, वन्दे मात्रम